हेलो दोस्तों, आजकल बिल्डिंग निर्माण में हाईटेक इक्विपमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। इसीलिए तो दुबई का गगनचुंबी बुर्ज खलीफा और टोक्यो के स्काई ट्री जैसे मॉडर्न मार्बल्स देखने को मिलते हैं। आज हम आपको ऐसे मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके आर्किटेक्चर को देखकर आप हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, क्या आज का आधुनिक तकनीकों वाला युग नींव खोदे बिना एक गगनचुंबी इमारत के निर्माण की कल्पना कर सकता है? लेकिन एक ऐसा भी मंदिर है जो कई सदियों से बिना नींव के खड़ा है, वो है तमिलनाडु का बृहदेश्वर मंदिर। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। दोस्तों, इस मंदिर की सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि इसके निर्माण में पत्थरों के बीच कोई सीमेंट, प्लास्टर या किसी भी तरह के चिपकने वाले पदार्थों का प्रयोग नहीं किया गया है। इसके बावजूद पिछले एक हज़ार वर्षों में छह बड़े भूकंपों को झेलकर भी यह मंदिर आज तक अपने मूल स्वरूप में है। इस मंदिर का निर्माण चोल शासक प्रथम राजराज चोल ने करवाया था। इसे राजराजेश्वर मंदिर के नाम से भी पुकारा जाता है। 216 फीट ऊंचा यह मंदिर उस समय दुनिया का सबसे ऊंचा मंदिर था। इसके निर्माण के कई वर्षों बाद बनी पीसा की मीनार खराब इंजीनियरिंग की वजह से समय के साथ झुक रही है, लेकिन बृहदेश्वर मंदिर पीसा की मीनार से भी प्राचीन होने के बाद भी अपने अक्ष पर एक भी अंश का झुकाव नहीं रखता और बिल्कुल सीधा खड़ा है, क्योंकि इस मंदिर को इंटरलॉकिंग विधि का उपयोग करके बनाया गया है। इस पजल या इंटरलॉकिंग टेक्निक का मतलब है कि एक पत्थर के ऊपर दूसरे पत्थर को जमाना, वो भी बिना किसी सीमेंट प्लास्टर का इस्तेमाल किए, यानी दो पत्थरों के बीच कुछ भी नहीं होता है। दोस्तों, कहा जाता है कि बृहदेश्वर मंदिर के निर्माण के लिए एक दशमलव तीन लाख टन ग्रेनाइट का उपयोग किया गया था, जिसे 60 किलोमीटर दूर से 3000 हाथियों द्वारा लाया गया था। इस मंदिर का निर्माण जमीन को खोदे बिना किया गया था, यानी यह मंदिर बिना नींव का मंदिर है। मंदिर की एक और ख़ास बात है कि इसके शिखर पर स्थित एक सिंगल पत्थर, जिसे कुंभ कहते हैं, उसका वजन इक्यासी टन है। आज के समय में इतनी ऊंचाई पर इक्यासी टन वजनी पत्थर को उठाने के लिए आधुनिक मशीनें फेल हो जाएंगी, लेकिन उस समय के कुशल कारीगरों ने ऐसा कमाल कर दिखाया।
यहाँ की एक और हैरान कर देने वाली चीज़ है हमारे शिवजी की शान की सवारी नंदी। इन्हें भी एक ही पत्थर से कर्व करके बनाया गया है, जिसकी ऊंचाई तेरह फीट है। दोस्तों, अब आप खुद सोच सकते हैं कि इस भव्य नंदी को बनाने में कितना समय और मेहनत लगी होगी। इस मंदिर के निर्माण कला की एक विशेषता यह भी है कि इसके गुंबद की परछाई धरती पर नहीं पड़ती। दोस्तों, ये सब जानकर कहना गलत नहीं होगा कि मंदिर निर्माण के लिए प्रयोग किए गए इंजीनियरिंग के स्तर को दुनिया के सात आश्चर्यों में से किसी भी आश्चर्य के निर्माण की तकनीक मुकाबला नहीं कर सकती। और आज की तकनीकों को देखकर भविष्य में भी कई सदियों तक ऐसा निर्माण संभव नहीं दिखता है। ऐसे कुशल कारीगरों को मेरा नमन है। इसी तरह की वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।